दोस्तों, आज के video में हम देखने वाले हैं electrical plan layout को किस तरह से पढ़ते हैं या उसमें जो पॉइंट दिए रहते हैं उसकी वायरिंग वगैरह किस तरह से हमें करनी चाहिए, तो इसके बारे में पूरा बताएंगे। इससे आपका नॉलेज भी बढ़ेगा और इसको आपको फ़ायदा भी होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो video में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो, तो यहाँ पे सिंबल है, इन सभी सिंबल को आपको ध्यान में रखना है, जैसे इसे क्या कहते हैं, इसका यूज़ किस तरह से करना है। तो यहाँ पे सिंबल का बहुत इसमें मेन रोल होता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए सीलिंग फैन का सिंबल है यहाँ पे। इसके बाद है कैंडलियर। तो कैंडलियर का मतलब होता है झूमर, जो हम हमारे घर में लगाते हैं, झूमर लाइट वाला, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे जो साइन है ये डीबी का है, डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स, या इसको आप एमसी बॉक्स भी बोल सकते हो। तो ये कहाँ पे आने वाला है उसका भी सिंबल यहाँ पे दिया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पाँच एम्पेयर का सॉकेट एंड स्विच, तो किस तरह से इसका सिंबल दिया है यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पंद्रह एम्पेयर का स्विच और सॉकेट का भी साइन यहाँ पे उन्होंने दिया है। इसके बाद यहाँ पे है ऑल माउंटेड लाइट। तो इसका मतलब क्या है, जो हमारा लाइट का पॉइंट दीवार पे आता है उसको ही बोलते हैं वॉल माउंटेड लाइट। उसके बाद यहाँ पे है गीज़र पॉइंट, पानी गर्म करने के लिए जो होता है। उसके बाद यहाँ पे है सीलिंग माउंटेड लाइट, जो लाइट हमारे सीलिंग में आती है उसको ही बोलते हैं सीलिंग माउंटेड लाइट, ठीक है। इस तरह से आपको समझना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे क्या है, यहाँ पे है TV point, TV socket point है, तो इस तरह से इसका सिंबल यहाँ पे दिया है। उसके बाद है एसी सॉकेट का पॉइंट यहाँ पे दिया है इस तरह से, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे स्विच बोर्ड, तो इस तरह से यहाँ पे ब्लैक कलर से उन्होंने यहाँ पे दर्शाया है, स्विच बोर्ड का साइन इस तरह से दिया है। तो इन सबको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आते हैं, तो सबसे पहले देखिए इसका जो मेन बोर्ड है यहाँ पे, ये जो बेडरूम है इसका मेन बोर्ड यहाँ पे एक लाइट पॉइंट यहाँ पे दिया है, सीलिंग में है। ये जो लाइट पॉइंट है ये सीलिंग में है, ठीक है। इस तरह से आप इसको ध्यान में रख सकते हैं। तो आपको इसको सीलिंग में देना है। उसके बाद यहाँ से ये जो लाइट पॉइंट है ये हमारा दीवार पे है, इसको बोलते हैं ऑल माउंटेड लाइट, ठीक है। तो यहाँ पे आप सिंबल को देख सकते हैं, ये सिंबल यहाँ पे दीवार को है। उसके बाद यहाँ पे ये जो लाइट है ये हमारा सीलिंग में है, ठीक है। इस तरह से आप इसको ध्यान में रखो, ओके। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये जो वायर है यहाँ से आके हमारे सीलिंग फैन को गया है और सीलिंग फैन से फिर दूसरा वायर यहाँ से आके इस स्विच बोर्ड में गया है। तो इसका मतलब क्या होता है, जो हमारा सीलिंग फैन है वो हमें टू वे करना है, ठीक है। यहाँ से भी चालू होगा और यहाँ से बंद कर सकते हैं और यहाँ से भी चालू करके यहाँ से बंद कर सकते हैं। तो ये हमारा सीलिंग फैन है, ये टू वे है। इसके बाद आते हैं स्विच बोर्ड में, तो यहाँ से एक पॉइंट देखिए यहाँ पे है एसी पॉइंट है, तो यहाँ पे हमें एसी का सॉकेट देना है और जो स्विच रहेगा हमारा वो स्विच बोर्ड में रहेगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ से एक वायर यहाँ पे यहाँ पे गया है, तो इसका मतलब क्या है, ये जो लाइट है हमारे सीलिंग में है, ठीक है। ये लाइट है ये सीलिंग में है यहाँ से। उसके बाद जो दूसरा लाइट है यहाँ से देखिए यहाँ पे दीवार पे, इसको बोलते हैं वॉल माउंटेड लाइट, ठीक है। ये दीवार पे जो लाइट होती है उसको बोलते हैं वॉल माउंट। उसके बाद यहाँ पे हमें दो पाँच एम्पेयर का सॉकेट भी देने हैं। देखिए यहाँ पे पाँच एम्पेयर का सॉकेट का सिंबल भी दिया है, तो इसको भी आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है, ठीक है। तो बहुत आसान होता है, कोई मुश्किल नहीं है पढ़ना इसको। उसके बाद देखिए ये जो है एक कॉमन बाथरूम है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या क्या चीज़ें दी है यहाँ पे आप देख सकते हो। तो इसका जो स्विच बोर्ड है यहाँ पे है। उसके बाद यहाँ पे एक लाइट है जो सीलिंग में देनी है हमें। उसके बाद यहाँ एक लाइट है, ये भी हमें सीलिंग में देनी है, ठीक है। ये दो लाइट हो गया। उसके बाद ये तीसरी लाइट है, ये हमारे दीवार पे है, इसको बोलते हैं वॉल माउंटेड लाइट, ठीक है। देखिए यहाँ पे सिंबल इस तरह से दिया है, तो ये हमारे। उसके बाद यहाँ पे गीज़र का पॉइंट है, ये जो पॉइंट है ये गीज़र का पॉइंट है, ठीक है। इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये हमारा स्विच बोर्ड है, यहाँ से कंट्रोल हो जाएगा। इस तरह से इसका बाथरूम का उन्होंने दिया है। उसके बाद यहाँ पे आते हैं, ये भी बेडरूम है, तो यहाँ पे देखिए एक लाइट पॉइंट यहाँ पे दिया है इस स्विच बोर्ड से, ये भी सीलिंग में है, ठीक है। और ये दूसरा वाला भी लाइट है, ये भी सीलिंग में देना है यहाँ से इस स्विच बोर्ड से। उसके बाद एक एसी सॉकेट है, यहाँ पे देना है और इसका स्विच यहाँ पे इस बोर्ड में रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से ये स्विच बोर्ड का यहाँ पे उन्होंने डायग्राम दिया। उसके बाद ये सीलिंग फैन को वायर जा रहा है इस स्विच बोर्ड से, ठीक है। तो इस तरह से इसको आप ध्यान में रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आते हैं इस स्विच बोर्ड में, तो ये देखिए यहाँ से स्विच बोर्ड इसका, यहाँ से एंट्री करते हैं हम, ठीक है। इसको अंदर आने के बाद यहाँ पे उन्होंने एक स्विच बोर्ड यहाँ पे दिया, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ से एक लाइट यहाँ पे है, ये भी हमारा लाइट हमारा सीलिंग में है। उसके बाद दूसरा वायर हमारा जा रहा है फैन को, और उसके बाद ये तीसरा वायर है, ये हमारा जा रहा है लाइट को, सीलिंग लाइट है ये, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको यहाँ पे ध्यान में रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे एक लाइट है, ये भी हमारा दीवार पे है, यहाँ पे एक स्विच बोर्ड है, यहाँ पे आप देख सकते हो, उसमें हमें दो पाँच एम्पेयर के सॉकेट भी देने हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको यहाँ पे ध्यान में रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे हमारा टीवी सॉकेट पॉइंट है, यहाँ पे देखिए टीवी सॉकेट पॉइंट यहाँ पे दिया है, और उसमें यहाँ पे उसके बाजू में हमें दो पाँच एम्पेयर के सॉकेट भी देने हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको यहाँ पे ध्यान में रख सकते हो। उसके बाद क्या करते हैं, उसके बाद यहाँ पे जीने में आते हैं, तो जीने का यहाँ पे स्विच बोर्ड है, उसमें यहाँ पे दो सॉकेट देने हैं, वहाँ से एक लाइट यहाँ पे है। उसके बाद जो दूसरा वाला लाइट है देखिए यहाँ से जाके यहाँ पे, ये सभी लाइट यहाँ पे सीलिंग में है, तो यहाँ पे एक हो गया। उसके बाद ये दूसरा, उसके बाद ये यहाँ से देखिए यहाँ पे एक तीसरा यहाँ पे है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे चौथा, तो यहाँ पे चार लाइट हमें यहाँ पे सीलिंग में देने हैं जीने में, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको पहचान सकते हो। और यहाँ पे दो पाँच एम्पेयर के सॉकेट भी देने हैं जो जीने का बोर्ड रहेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एम सी बी बॉक्स या इसको डी बी बोल सकते हैं, इसका सबका कंट्रोल यहाँ पे रहने वाला है, तो उन्होंने यहाँ पे सिंबल भी यहाँ पे दिया है। उसके बाद यहाँ पे जाते हैं अंदर, यह हमारा लिविंग रूम है, उसका देखिए यहाँ से स्विच बोर्ड का एक वायर यहाँ गया है लाइट के लिए, ये सीलिंग लाइट है, ठीक है। तो एक लाइट यहाँ पे हो गया। उसके बाद ये दूसरा वायर देखिए यहाँ से इस स्विच बोर्ड से यहाँ से जाके यहाँ पे जा रहा है, ये भी लाइट हमारे यहाँ पे सीलिंग में है और यहाँ से कंट्रोल होगा। और ये तीसरा वाला सीलिंग लाइट है, ठीक है, तीसरा वाला सीलिंग लाइट यहाँ पे है, तो इसी स्विच बोर्ड से। और ये चौथा वाला सीलिंग लाइट है यहाँ से। तो इस तरह से आप इसको ध्यान में रखो कि इसका वायरिंग किस तरह से होगा और उसके उसके हिसाब से हमको यहाँ पे लाइट के पाइप भी छोड़ने होते हैं और उसको ध्यान में भी रखना होता है कि ठीक है। तो यहाँ पे दो पाँच एम्पेयर के सॉकेट भी देने हैं इसी स्विच बोर्ड में। तो ये सब इसका लिविंग लिविंग रूम का ये बोर्ड है। उसके बाद ये दूसरा वाला बोर्ड है लिविंग रूम का, तो एक वायर यहाँ से जाके देखिए, एक वायर यहाँ से जाके जो हमारा सीलिंग फैन है उसको गया है, ठीक है। एक वायर यहाँ हो गया। उसके बाद ये दूसरा वायर है यहाँ से जाके ये लाइट हमारा यहाँ पे है, तो ये भी लाइट हमारे यहाँ पे सीलिंग में। ये तीसरा वाला लाइट है, ये भी हमारे यहाँ पे सीलिंग में, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमें इस इस दीवार पे हमें दो स्विच बोर्ड, दो पाँच एम्पेयर के सॉकेट देने, सॉकेट स्विच, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक टीवी पॉइंट है, टीवी सॉकेट पॉइंट यहाँ पे देना है हमें, ठीक है, उसका स्विच भी रहेगा। और उसके बाद यहाँ पे दो पाँच एम्पेयर के सॉकेट भी हमें यहाँ पे देने हैं। इसके बाद आते हैं दूसरे वाले स्विच बोर्ड में। तो यहाँ पे एक स्विच बोर्ड यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ से एक वायर हमारा यहाँ पे सीलिंग लाइट के लिए गया है, ये हमारा लाइट सीलिंग में है। उसके बाद दूसरा वायर हमारा फ़ैन के लिए गया है, सीलिंग फ़ैन के लिए। उसके बाद ये तीसरा वायर जो है यहाँ पे हमारे सीलिंग लाइट के लिए गया है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और उसके बाजू में यहाँ पे और एक लाइट है, यहाँ पे आप देख सकते हो, यह हमारा दीवार पे रहेगा, ठीक है। उसका भी कंट्रोल इस स्विच बोर्ड में रहेगा, लेकिन उन्होंने वायर को यहाँ पे दर्शाया नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आते हैं तो यह हमारा पे मास्टर बेडरूम है, इसकी एंट्री यहाँ से होगी। यहाँ से एक लाइट हमारे यहाँ पे सीलिंग में देना है हमें, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। इसकी एंट्री होने के बाद यहाँ पे एक सीलिंग लाइट है। उसके बाद जो दूसरा वायर है हमारा फ़ैन के लिए गया है इस स्विच बोर्ड से। उसके बाद ये तीसरा लाइट ये भी सीलिंग में देना है हमें, तो यहाँ पे इस तरह से इसके पॉइंट यहाँ पे दिए है। उसके बाद एक टीवी पॉइंट यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे दो पाँच एम्पेयर के सॉकेट और स्विच भी यहाँ पे देने हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आते हैं, देखिए यहाँ पे एक लाइट हमारे यहाँ पे दीवार पे है, ऑल माउंटेड लाइट है, और उसके बाजू में स्विच बोर्ड यहाँ पे, ये स्विच बोर्ड है, इसका कंट्रोल यहाँ से रहेगा। उसके बाद यहाँ पे पाँच एम्पेयर के स्विच सॉकेट यहाँ पे दो देने हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। इस तरह से आपको पहचान में रखना है, ध्यान में रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, उसके बाद आते हैं इस स्विच बोर्ड में, यहाँ पे देखिए एक लाइट यहाँ पे है, यहाँ से एक वायर यहाँ से जाके, यह हमारा जो लाइट है यह हमारा दीवार पे है, यहाँ पे दीवार को टच हुआ है, यहाँ पे देख सकते हो। तो ये लाइट हमारा दीवार पे है। उसके बाद ये जो लाइट है ये सीलिंग लाइट है, ठीक है। उसके बाद जो तीसरा वाला पॉइंट है यहाँ पे, ये हमारा फैन के लिए गया वायर। इसके बाद एक वायर हमारे यहाँ पे एसी पॉइंट के लिए गया है, तो ये हमारा एसी सॉकेट यहाँ पे रहेगा, स्विच हमारा स्विच बोर्ड में रहेगा। उसके बाद यहाँ पे एक सीलिंग लाइट है, उसको भी कंट्रोल इस स्विच बोर्ड में है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक स्विच बोर्ड है, यहाँ पे हमें दो पाँच एम्पेयर के स्विच सॉकेट यहाँ पे देने हैं इस दीवार पे, ठीक है। इस तरह से आप इसको पहचान सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आते हैं, ये हमारा बाथरूम है, तो यहाँ पे बाथरूम में देखिए यहाँ पे इसका स्विच बोर्ड यहाँ पे दिया है, ठीक है। और यहाँ पे एक सीलिंग लाइट यहाँ पे है, उसके बाद दूसरी सीलिंग लाइट यहाँ पे है, और उसके बाद यहाँ पे एक स्विच बोर्ड है। तो यहाँ पे ये जो लाइट है ये ऑल लाइट है, दीवार पे है। उसके बाद यहाँ पे दो स्विच सॉकेट यहाँ पे भी पाँच एम्पेयर के देने हैं। उसके बाद यहाँ पे आते हैं तो यह टॉयलेट है, तो यहाँ पे देखिए टॉयलेट का यहाँ पे बोर्ड दिया है, और यहाँ पे ये जो लाइट है सीलिंग में है, ठीक है। उसके बाद ये जो लाइट है ये दीवार पे है, यहाँ पे देख सकते हो, ये दीवार पे लाइट को आपको देना है इस पॉइंट को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे गीज़र का पॉइंट है, ये स्विच बोर्ड से यहाँ पे गीज़र का पॉइंट दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे यहाँ से दो पाँच एम्पेयर के स्विच सॉकेट भी यहाँ पे देने हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक हमारा दीवार पे एक लाइट भी दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हो। इस तरह से आप electrical plan layout को पढ़ सकते हो। Electrical plan layout पढ़ना आना चाहिए, नहीं तो आपको मार्केट में कुछ भी वैल्यू नहीं रहेगी। तो आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आज के लिए इतना ही।